हाई फ्रेंट्स डिप्रेशन एक ऐसी तकलीफ जो शायरी दुनिया में कोई होगा जिसको ना कभी होई हो ना फ्यूचर में ना होने की गारंटी मुझको शामी करते हैं सबसे ज्यादा कॉमन अगर एक प्रॉब्लम है तो वह बच्चों को भी होती है और इसके लिगों को भी होती है मैं को भी होती है वोमिन को भी होती है अन्मेरिट को भी होती है, मैरिट को भी होती है, हजमें को भी होती है, वाइफ को भी होती है, जो लोग जॉब में उनको भी होती है, जिनके पास ज्यादा इंकम नहीं है, उनको भी होती है, और जिनके पास काफी इंकम है, क्यों होती है, कब होती है, इसके बारे में हम लोग पहले भी कुछ वीडियो में बात कर चुके हैं जो आपको शैद प्लेलिस में जाएंगे और आगे भी हम लोग इस विश्य पर और विस्ता से चर्चा करते रहेंगे आज के दिन के वीडियो में हमारा प्रयास यह है कि हम आपको डिप्रेशन के बारे में कुछ वो गलत फ्या हैं जिसको इंग्लिश में करते हैं word of mouth से मैंने कुछ कहा आपको आपने कुछ कहा किसी और को किसी और को बात और ढूरी सोटी और भूजदे पर आ законने क्या होगे het cryptocurrency जचारी हैं किस से किने से बात करें किस दोक्तर पाच जाएं जोक्तर पाच जाएंगे तो कई कि यह हमको मरीज ना समझ पहले हैं जब हमारे बच्चे को है और जो इंफॉर्मेशन आपको इंटर्मेट पर मिलती है वह बहुत सीमित है फ्रेगरमेंटेड है बहुत सेलेक्टेड है और वह शायद आपके केस के लिए समुझित नहीं है या आपके केस को सॉल करने के लिए स इक है क्या है पहली प्रिश्य प्रेश्न ऊक्ति अलग लोगों में अलग यतियुत में अलगलै मानसिकता में असंपिश्य में UP children kip वहां सब करक्ष्न एक जैसा नहीं होता दूसरे गरत फमिये कि इन मैं ठेक्पष्य वर्वर्थन औरा है काफी लोगों को और मुझे कोई सीरिस वर्ड भी काफी इंग्याइटी पैदा करता है यह दौनर वर्ड निकाल दूजे ठीक है वो खार भी होता है हमें कहां से भी होती हो भी तरह की तरह की नहीं है में लाज मुझे निकल आते हैं उसके बोट को जिद्गी पर थोड़ी हुंते हैं अगर मुझे चालिज साल पहले कभी टाइपट हुआ होगा वा होगा तो आज क्या ही इसे निभी हैं या मुझे दस साल पहले डिपेशन हुआ हो तो आज उसका क्या मतलब है मैं आज फिट करिश्दा हो और चाहिवर मारे कोई फैल हो क्योंकि यह आने जाने वाली तक ही होती है बहुत सारे लोग यह समझते हैं सुनिज दुनाई भ्रांती पर यह इंक्यूरेबल इसका तो कोई लाजी नहीं है आपने उन लोगों से सुनाएं जो मैडिकल वर्ड में नहीं है जो म अगली ब्रांती यह कि इससे लोगों की डैथ हो जाती है आप कि उसी के बारे में सुनते हैं डिप्रेशन है तो पर महलेते हैं अब तो है मनने वाला है मेरी चाचा की लड़की का ऐसा हुआता है मैंने पड़ास में एक आसा हुआता है मैंने यूज पढ़नी में हो जाएगा यह गलत फैमियां हैं तोटली निराधार हैं बेस्लेस हैं हर डिप्रेशन के मरीज को सुसाइड होने की डैथ होने की कोई चार्ज नहीं है इंट्रेक्ट साही जिवन पर साही डिक्मिंग किया जाए तो बहुत सारे डिप्रेशन लाइफ में पूरी तरीके से क कि इन सार चार्षे, साथ नौदर स्केम, दस डॉक्टर के पास गए हैं दस डॉक्टर के लिए क्लिकिवी दवाईया हैं मगर हमको तीन साल से डिप्रेशन है उस लोगों को फंदरे साल से भी प्धिशन है करो हम जब पढ़ते हैं तो हमें थोड़ा सा ताजब होता है क्यो जल्दी में थे या डॉक्टर जल्दी में थे और डिपरेशन का जड से एलाज नहीं हो पाया क्यों नहीं हो पाया वो भी आप आगे जानेंगे क्योंकि सिर्फ दवाईयां ठीक नहीं कर सकते मैडिसन के अलावा और बहुत कुछ है प्रशन रमोटिफ तरेपी है बहुत सारे तरीके से एक एक्सपर्ट मैडिकल परसन तरेपी के बहुत सारे मौजू यूज करके जैसे एक सरजन अलग अलग तरह की इस्ट्रुमेंट यूज करता है सरजरी की तौरान में वैसे ही एक मेडिकल एक्सपर्ट असको पूरी नौलिज अहीं हो पूरी इसकी एक्सपर्टीज को उसको lagi हो वह अलग तरह के मैज़त से जिसमें सैकी इंपोर से निकालने में आपको खरो समर्थ बना सकता और सिर्फ दबाए पर सिर्द्स this द़ाय का रोल डॉज सायद बन बचे हुए 60 परसन में रोल डॉक्टर का भी है और आपका भी है अगर आप खाली दवाई पर्टिमेंट करेंगे तो शायद पूरी तरह ठीक नहीं हो पाएंगे अगली का फैमी है कि हमने अगर एक बार दवाई शरू की तो हमने सुना है कि वे लाइफ लॉंग लेनी पड़ कोई भी सीजर्स कोई भी सीजर्स रॉक्टर कभी आपको यह नहीं करें दवाई जितली बनी पड़ेगी अगर आप बहुत सारे अफवर्स कर लेंगे तो दवाई आपकी कुछ महीने के बाद कंसिडरेवरी काम की जा सकती है और शायद मेंटेनर्स दोजपर मिनिमम और कुछ महीनों के बाद वोजी थोली भी नहीं लेते वो इतना कुछ प्रैक्टिस इतनी कुछ एक्साइस करना सीख जाते हैं और करते हैं कि उनका मूट कभी लोग होता ही नहीं है अगली कर फैमी है कि मैडिसन अगर हम लेंगे तो उसके लॉंग तम के साइड एफेक्ट पहुंचने में इंवेस्ट करता है कि क्वालिफाइट हो कि इस तरह की तकलिफों को समझ कर त्रीक क्या है तो क्या वो बिल्कुल असक्षम है नियुक्वेट है या उनकी आप से कोई पुरानी जमानी की पुरानी जर्ण की दुश्मनी है बिल्कुल नहीं यह सारी चीए की डवाईयाँ सुर्व नीन की दवाईयां नहीं होती डिपरेशन आ सके असानि varit लूगरे नीन पर सुर्ण physician की तकलीफ है उनको नीद को ने आने की तकलीफ होती है सर्फ उन लोगों को उन कूं दबाईयां दी जाती है जिनुसे उनको आचले तो साउंड या सके आसािए से वो नीन में जा सके पूरी घहरी नीन बर रहें सुबह उठे तो प्रेश रहें सिर्फ उन्नों को दबाईया दी जाती है बाकी डिप्रेशन के टीट्मेंट में कोई नीन की दबाई नी जाती आपको जानकर शायद एक नई जानकारी मिलकर कुशी भी होगी अभी तो बहु अगली एक फेमी है कि पेशन को कुछ नहीं करना है उता भी टाराहा है अच्छ नहीं पेशलिस हैं पीशनट को करना है हम दस दॉक्टर को दिखा चुकिए आप ने तश दोक्तों को दिखाया बहुत अचा किया अपने सेकेंड करेंगे डॉक्टर दवाई बनाद देंगे वह treatment depression का नहीं है क्योंकि आपको डॉक्टर की guidance में जिसके पास समय हो जिसके पास साय हो जिसके पास समझ हो यानी skill हो जिसके पास patients हो वह आपको करेंगे करेंगा कि आप अपनी मनुवरती में अपने सोचने के तरीके में वह बतलाव ला सकते हैं कि आपको डिप्रेशिव थौर्ट्स डिप्रेशिव फिलिंग होई ही नहीं बढ़ कर उससे सखना ले जाएं जहां आपको सिकायटिस की जौदब पढ़े और उसको कहते हैं सिबीजी जिसकी जर्वत सब को होती है मजें लिए अगली करद फैनी है कि मैडिसन जो हैं वह कोई ज्यादा अच्छी मैडिसन दुनिया में है ही नहीं हमको जजज बन जाते हैं पूरे फार्मसिटिकल वर्ड के उपर पूरे मैडिकल वर्ड के ऊपर बिना पूरी जर्द क हम त्योगे वहाएं गैये ऐसा नहाँ हुकान क्यों से कंप्योटेंट स्म्टमस हो इस क्या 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 कॉप्लिकेशन हो सकते हैं किस दोज tomar किस इंसान को जूट करेगी किस इंसान komm料 मेंकरेब वैरे किस इंसान को बेट पेस्जर करेश मिलेस इkins इसका भोवर वेट की कव उसी दवाई दीजाने हैं और खाली दवाई नहीं उसके साथ में और क्या थिरापी होनी है इसलिए ये गलत फहिमी आपके लिए नुकसान दे हो सकते हैं कि आप खुद अपने को टीट कर सकते हैं ये भी एक बहुत बड़ी गलत फहिमी कि सिकायच से सुखाली दवाई का एक से खूजिए हो जाते हैं उनके पास काफी हो जाती है तो उसको उतना समय नहीं दे सकते हैं उतना समय चाहा कर दिनी देना समय वेत्वाए को सब्गे कांस्ली से क्रैक्राइबी दूसरों के पास है कुद supply chain क लगे कशभब् जो जो हमने सीखा है हमको MDK वे 43 years हो गई हमको practice करते वे 43 years हो गई हमने 1911 MDK थी जो जो को सीखा है हमने उसका पूरा benefit हमें क्लाइब को दे सके तो हम कोशिच करते हैं कि उसको सब कुछ बताया जाए वो सिखाया जाए जिससे उसको depression की करते से जल्दी से जल्दी निताला कि देप्रेशन को टीट करने के लिए जो दवाइयां होती है वो दवाइयां है वो नश्य की दवाइया नहीं है वो ड्रक्स हैं थेरापेटिक ड्रक्स हैं वो एडिक्टिव ड्रक्स नहीं है कोई चांज नहीं है कि आप उसपर डिपैंडने की जाएंगे बलकि एक sensible कि देप्रेशन सबको नहीं होता को स्लोन को होता है जब कि हम यह कहरें कि डिप्रेसिव मूद तो सबको होता है डिप्रेशिव रियक्शन भी सबको होती है हाँ डिप्रेशन के सिंटम्स जब आपकी बॉडी को असर करने लगते हैं मोर्द निन टू वीक्स जैसे कि लॉस अपटाइट हुआ लॉस ओफ एनरजी हुआ लॉस अप स्लीप हुआ लॉस अंपर्स एं सराउडिंग वर्क बेस हुआ इंक्रीज बेट हुआ यह लॉस इंवेट हुआ तब आपको मैडिकल एटेशन की सिकार्टर से जरुए पर देंशन की जरूए लेकिन उसके अलावा स दो में से 99 लोगों को कभी ना कभी डिपरेशन के थाउट्स डिपरेशन की रियाक्शन की होती ही होती है यह कुसलों के समझते हैं डिपरेशन हो गया तो हमारी किसमत खराव है वो लोगों को पोचते हैं किसमत को पोचते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है आपको कभी-कभी देप्रेशन का हो गया तो जिन्दगी भर रहेगा बिल्कुल नहीं यह आपने उन लोगों से सुनाएं जिनकों इस विशह पर जानकारी नहीं थी आप मैंसे काफी नोगों को पता है कि डिप्रेशन को अगर अंप्रीक्ट शोडिया जाए तो कितना लॉस अप इनरजी लॉस सब्सक्राइब लॉस ऑफ मैंच एंड लॉस ऑफ मेंस वर्किंग हृवर्स एंड लॉस जख भाइलाइब लॉस ऑफ इंटेमेट लाइव बाई लॉस ऑफ ट्राइव जविक सामन सेक्स लाइब एड मेनी ताइम्स आगर उसको उन्टी चेट्स हो दिया जाए तो लॉस वो इस भी होता है लोगों के बीच में जब पेशन की रिजय सुखती है और डेफ भी होती है जो लोगों को सही ट्रीटमेंट्स सही समय पर सही तरीके से नहीं बिशारे जनकी से इतने निराज श्तास हुझाती हैं कि दुनिया की छोड़ने की सोचते हैं और कभी-कभी जब तो दुनिया चोड़ भी रेते हैं जो जानकारी आपको आज मिली है उसको हलके फलके मत देदेगा उसके उपर सोचिएगा और वह बहुत मैंगोन बहुत इंपॉर्टन जानकारी है और उसके उपर सोचकर याद करके उन लोगों को बताने के कोशिश करिएगा जिनको इस जा मेश बेस्ट देड्ट आफ चहर लाइब रागड़